आज का मेरा लेक्चर चैप्टर नंबर 17 के टॉपिक है मेरे पास frame of reference. Frame of reference से रिलेटेड जितने भी एमसीक्यूज हैं, एमसीक्यूज के उन एमसीक्यूज से रिलेटेड मैं आपसे बात करूंगा। सबसे पहले एमसीक्यू, फर्स्ट एमसीक्यू में आपसे क्या बोल रहे हैं, एमसीक्यू में आपसे कहा Galilean transformation are applicable in dash. तो आप तमाम लोगों को याद होगा गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर आपने कुछ इक्वेशंस पढ़ी होंगी। अगर मैं इक्वेशंस आपको रिकॉल कराऊं, फर्स्ट इक्वेशन आपने पढ़ी है x dash is equal to x minus v t. Second equation आपने पढ़ी होगी v dash is equal to v minus v. फिर आपने इक्वेशन पढ़ी थी a dash is equal to a. फिर आपने इक्वेशन पढ़ी थी f dash is equal to f. ये चार जो इक्वेशंस नजर आ रही हैं आपके पास, ये इक्वेशंस कहलाती हैं गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन। इक्वेशन मैंने जानबूझ के आपको रिकॉल करा दी ताकि थोड़ी सी बातें आपको याद आ जाएगी, आप तमाम लोगों ने पढ़ा हुआ है गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन। अब ये गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन जो है ये किस चीज के ऊपर एप्लीकेबल है? बेटा ये एप्लीकेबल है इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस, यानी करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी होगा। अब जब यहाँ बात हो रही है फ्रेम ऑफ रेफरेंस की, तो फ्रेम ऑफ रेफरेंस में जल्दी से रिकॉल कर देता कि इससे रिलेटेड जितने भी एमसीक्यूज हैं आप बड़े आराम से उसको सॉल्व कर लो। तो कभी भी आपसे फ्रेम ऑफ रेफरेंस की बात करें तो फ्रेम ऑफ रेफरेंस की बेटा मेरे पास दो तरह के टाइप्स हैं, दोनों टाइप्स मैं आपको लिख के दिखा दूं। एक कहलाती है मेरे पास इनर्शियल और एक कहलाती है मेरे पास नॉन इनर्शियल। अब इनर्शियल नॉन इनर्शियल क्या है इसके बारे में भी आपको पता होनी चाहिए। इनर्शियल के अंदर आपकी बॉडी, अगर मैं इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस की बात करूं तो आपकी बॉडी या तो रेस्ट में होगी या फिर मूव करेगी यूनिफॉर्म वेलोसिटी से या यूनिफॉर्म स्पीड से, मूव विद यूनिफॉर्म वेलोसिटी। ये है इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस के बारे में। जबकि अगर मैं बात करूं नॉन इनर्शियल, तो नॉन इनर्शियल में वो मूव करता है यूनिफॉर्म वेलोसिटी से नहीं, बल्कि मूव करता है नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी से, move with non uniform velocity. अब मैंने जानबूझ के आपको थोड़ा सा इसका बेसिक आइडिया दे दिया था कि आप इससे रिलेटेड जितने भी एमसीक्यूज हैं बड़े आराम से उसको पढ़ के अब आप जवाब दे सकते हो। अब पढ़ो, देखो एमसीक्यू नंबर 2 में क्या बोला है, inertial frame of reference has dash. अब देखो ना, मैंने कहा ना आपसे इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस में आपसे वो मूव करेगा कांस्टेंट वेलोसिटी से, तो करेक्ट आंसर बेटा इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए। लेकिन, अ, इस एमसीक्यू में थोड़ी सी मिस्टेक है, एरर है इस एमसीक्यू में। अब एरर क्या है, इसमें आप गलती क्या निकाल सकते हो? देखो या तो कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करें या जीरो वेलोसिटी भी तो हो सकती है, क्योंकि जीरो वेलोसिटी का मतलब रेस्ट भी तो होता है, क्योंकि आपका इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस दो तरीकों से होगा, या तो टोटली रेस्ट पे होगा या अगर मूव करेगा तो यूनिफॉर्म वेलोसिटी से करेगा। अब देखो ऑप्शन नंबर ए भी सही है, क्योंकि ऑप्शन नंबर ए में आपसे कहा कांस्टेंट वेलोसिटी और ऑप्शन नंबर बी में आपसे कहा जीरो वेलोसिटी यानी रेस्ट में। अब जब वेलोसिटी कांस्टेंट वेलोसिटी है, कभी भी अगर वेलोसिटी कांस्टेंट हो तो इसका मतलब उसकी एक्सेलरेशन बेटा क्या होती है, जीरो के बराबर होती है, यानी ऑप्शन नंबर सी भी इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। तो इस एमसीक्यू नंबर 2 का जो करेक्ट जवाब होगा वो क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ these हो जाएगा, यानी कांस्टेंट वेलोसिटी भी, जीरो वेलोसिटी भी और जीरो एक्सेलरेशन भी, correct answer all of these. MCQ number 2 के बाद MCQ number 3, according to the special theory of relativity the energy of an object depends upon dash. तो आप तमाम लोग को याद है एनर्जी का फॉर्मूला आप लोगों ने जो पढ़ा है, एनर्जी का फॉर्मूला पढ़ा है E is equal to M C square.
इस फॉर्मूले के मुताबिक आपकी जो एनर्जी है बेटा, ये एनर्जी डिपेंड करती है मास पे, और सी होता है स्पीड ऑफ लाइट यानी वेलोसिटी, यानी आपकी जो एनर्जी है वो दो बातों पे डिपेंड कर रही है, मास पे डिपेंड कर रही है और ये बात कर रही है स्पीड ऑफ लाइट पे। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मेरे पास। एमसीक्यू नंबर थ्री के बाद MCQ number four, according to the theory of relativity all motions are dash. तो ये तो आपने स्टेटमेंट पढ़ी है कि आपकी जो, अ, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी है इसके मुताबिक सारी की सारी मोशन जो है वो रिलेटिव है, मतलब हर बॉडी एक दूसरे के लिहाज से मोशन के अंदर है, कोई भी बॉडी एब्सोल्यूट रेस्ट में नहीं है, यानी देयर इज नो एब्सोल्यूट मोशन। इसकी फर्स्ट स्टेटमेंट भी है। स्टेटमेंट आप नोट्स निकाल के पढ़ सकते हो, मैं इसको डिटेल में लिखता तो नहीं। आगे बढ़ते हैं एमसीक्यूज की तरफ। एमसीक्यू नंबर फोर के बाद एमसीक्यू नंबर फाइव में आपसे क्या कह रहा है। एमसीक्यू नंबर फाइव में आपसे कहा a frame of reference is used। अब फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्यों यूज किया जाता है? तो देखो ना, आपने फ्रेम ऑफ रेफरेंस, एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस पढ़ा है आपने, जिसको आप लिखते हो बेटा एक्स वाई जेड। कोई भी पॉइंट अगर आपको मार्क करना है, मैं कोई पॉइंट लगाता हूँ, मैंने पॉइंट लगाया, अब इसकी देखो कुछ ना कुछ एक्स की वैल्यू होगी, इसकी कुछ ना कुछ वाई की वैल्यू होगी। तो अगर आप कोई भी पॉइंट मार्क करते हो तो उस पॉइंट के साथ आपको उसके एक्स की वैल्यू मिलती है और उसी पॉइंट के साथ आपको किसकी वैल्यू मिलती है, वाई की वैल्यू भी मिलती है। तो अब ये वैल्यूज जो है किस लिए इस्तेमाल होते हैं, किसी भी पॉइंट की पोजीशन बताने के लिए। तो correct answer option number B होगा, यानी locate the position of an object in space. Space का मतलब कि अगर थ्री डायमेंशन होता है तो वो स्पेस कहलाता है। मैं लिख भी देता हूँ स्पेस के आगे थ्री डी, थ्री डी मतलब तीन डायमेंशन में। एमसीक्यू नंबर फाइव के बाद MCQ number six, Galilean transformation are applicable to a frame of reference which dash. तो ये एमसीक्यू नंबर वन की तरह रिपीट हो रहा है, सिर्फ अल्फाज डिफरेंट है। एमसीक्यू नंबर वन में पढ़ाया था ना मैंने कि भाई गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन किस पे डिपेंड करती है, तो आप बोलेंगे सर वन का आंसर डी है, यानी इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस पे डिपेंड करती है। तो एमसीक्यू नंबर सिक्स का आंसर भी हो जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर सी, यानी इनर्शियल। एमसीक्यू नंबर सिक्स के बाद एमसीक्यू नंबर सेवन, एमसीक्यू नंबर सेवन में आपसे कहा the frame of reference is called inertial. अब फ्रेम ऑफ रेफरेंस इनर्शियल क्यों कहलाएगा? मैंने आपको बताया ना बेटा, या तो आपकी बॉडी रेस्ट में हो, और दूसरा मैंने बताया या तो रेस्ट में हो या फिर मूव करे, मूव विथ यूनिफॉर्म वेलोसिटी। तो करेक्ट आंसर आपको यहाँ पे कौन सा ऑप्शन नजर आ रहा है? तो आप बोलेंगे सर करेक्ट आंसर हमें नजर आ रहा है ऑप्शन नंबर डी, यानी moving with uniform velocity. MCQ number seven के बाद MCQ number eight, which of the which one of the following is correct for the inertial frame of reference? तो sir inertial frame of reference जो मूव करता है यूनिफॉर्म मोशन में, यूनिफॉर्म मोशन में होता है तो जीरो एक्सेलरेशन होती है। अब देखो एक्सेलरेशन ही जीरो है, फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, F is equal to M A. अब एक्सेलरेशन की जगह जीरो आ जाएगा तो मास को जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो जो आपकी फोर्स है वो भी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि उसकी फोर्स भी जीरो है, net force acting on it zero. तो correct answer all of these हो जाएगा, ऑल ऑफ दीज इसका करेक्ट जवाब होगा। एमसीक्यू नंबर एट के बाद लास्ट टू एमसीक्यू है, एमसीक्यू नंबर नाइन और टेन। एमसीक्यू नंबर नाइन में आपसे कहा non inertial frame, non inertial frame has dash. देखो ना, नॉन इनर्शियल फ्रेम रेफरेंस उस वक्त होता है जब मूव करता है नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी से।
और नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी का मतलब होता है बेटा उसकी एक्सेलरेशन जीरो के बराबर नहीं है, मतलब बॉडी में कुछ ना कुछ एक्सेलरेशन होती है, जब भी तो नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी है ना। ये तो बेसिक सी बात है, आप तमाम लोगों ने एक्सेलरेशन की डेफिनेशन पढ़ी। एक्सेलरेशन की डेफिनेशन क्या है? The rate of change of velocity is called acceleration, यानी वेलोसिटी चेंज होगी, और जब वेलोसिटी चेंज होगी तो वो यूनिफॉर्म नहीं कहलाएगी बल्कि क्या कहलाएगी, नॉन यूनिफॉर्म कहलाएगी। तो सिंपल अगर वर्ड्स में बात करूं, नॉन इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस का मतलब non uniform velocity, non uniform velocity का मतलब एक्सेलरेशन जीरो होता है, ये मतलब कुछ ना कुछ एक्सेलरेशन होगी। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे पास ऑप्शन नंबर सी। एमसीक्यू नंबर 9 के बाद एमसीक्यू नंबर 10 में आपसे क्या कह रहा है। एमसीक्यू नंबर 10 में कहा the theory of relativity shows that Newtonian, Newtonian mechanics is dash. तो बेटा ये करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी है, यानी valid only to the velocity up to the velocity of light, यानी जो वेलोसिटी ऑफ लाइट की वैल्यू है 3 एक्सपोनेंशियल 8 मीटर पर सेकंड, इससे कम कम अगर वैल्यू होगी, इससे कम कम यानी अगर इसकी लिमिट में बनाऊं तो इससे कम कम वैल्यू सपोज करो आपकी वैल्यू है 30,000 है, ये वैल्यू है 30,000 का मतलब हो जाएगा 3 एक्सपोनेंशियल 5, तो, तो आपकी न्यूटनियन मैकेनिक्स जो है, जो न्यूटन के लॉज हैं वो एप्लीकेबल है। इस वेलोसिटी से कम पे आपके एप्लीकेबल है, इस वेलोसिटी से ज्यादा पे एप्लीकेबल नहीं है। मैंने यहाँ पे आगे क्रॉस लगा दिया और इससे पहले पहले टिक लगा दिया, तो correct answer option number B है। तो ये कुछ बेसिक से एमसीक्यूज से फ्रेम और रेफरेंस से रिलेटेड, उम्मीद करते हैं आप तमाम लोगों को एमसीक्यूज क्लियर होंगे। नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह इससे अगले लेक्चर में आपसे मजीद एमसीक्यूज की बात करेंगे। जब तक तमाम लोग अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।